मृत्य व्यक्ति ने चलाववो, तांतरिक विदी मां मडदा चाले छे, जैरे कोई व्यक्ति मृत्य उपामे छे, अत्वा तो जैरे डॉक्टर तेने मृत्य जाहर करे छे, तेरे ते संपूर्ण पणे मृत्य नती होती, पांच ती साथ मिनिट ते एरीते वर्त्रनुक करे छे, जैने ती जीवित होय, अने पची पड़ीने मृत्य उपामे छे, खलास थे जाए छे, तो आ तेना पर आदा रिच्छे के, जैरे कोई व्यक्ति मृत्य उपामे छे, त्यारे भारत मा किटलिक विदीयों करवा मा आवे छे, चौद दिवस सुधी जुदी-जुदी विधी करवा मा आवे छे, एक वकत दे छोड़ी दिदो, एक वकत पग पड़ी जाए, पची तमें चाली शको नहीं, भुरूत मानस चाली शके नहीं, खरूने, पने साचू नती, आपने तेमने चलावी शक्किये छे, भारत मा तांतरिक विज्ञान, तेमना माटे आज सगलू छे, मुरूत व्यक्तिने चलाववो, तांतरिक विधी मां मरदा चाले छे, आम तो तेना घणा किस्सा छे, पने एक किस्सो इतिहास मां नोंधा हेलो छे, एक योगी हतो, घणा योगी हो थी गया, हाने हजीपन छे, एक यो जणे सूर्य स्पर्ष मां निपुणता प्राप्त करियाती, अर्थात, स्पर्ष, संपर्क अथ्वा स्पर्ष, तो आ साउर स्पर्ष जेवू छे, योगनों एक चौकस प्रकार छे, जे सूर्य स्पर्ष कहवाई छे, तो तेने तेमा निपुणता मिलवी हती, आ एक बॉंग हतो, बॉंग एटली शू, बंगाली, तो ते वाराणसी मा रहतो हतो, अने ते समयांतरे तेना गुरू पासे जईने तेना विविद चर्णों शिख्यो, अने क्रमों शह तेमा निपुणता मिलवी रहतो, तो असंग्य वक्त ते जाहर मा प्रयोग करतो, के जो तमें एक पक्षी लावो, एक मुरूत पक्षी, जैने दरेक व्यक्ति ये चकासी जोयू होए, निशंक पणे मरेलू पक्षी, मरवानों डोल करी रेलू पक्षी नहीं, जो छिल्ला त्रण कल्लाक मा तेने जीव गुमावे होए, तो तेनू शरीर अककड थेई जाये चे, त्रण कल्लाक मा पक्षी अककड थेई जाये चे, मुर्ति बात मानाव देहनी तुल्नामा पक्षी ना शरीर मा घणा जडपती जड़ता आवी जाये चे, कारण के पक्षी ना शरीर नू तापमान, पक्षी ना शरीर नू तापमान मानाव देह करता घणू वदारे उँच्यू होए चे, आथी तेनू शरीर जडपती ठंड कल्लाग पची जो तमें ते योगी पासे पक्षी ने लई आओ तो साधा बिलोरी काश नी मदद थी ते पन सिधा सुर्य प्रकाश थी नहीं प्रती बिंबित प्रकाश थी तमें बाहरूबा हो औने बिलो रिकाश थकी सूर्य प्रकाश्णों उप्योग करीने ते योगी पक्षी ने जिवित करी देशे ते पक्षी किलकिलाट करशे ते बैस शे, ते चाल शे औने ते उड़ शे ते थोड़ा वकट सुधी उड़तू रह शे अने पच्छी पड़ी जैसे अने फरी मृत्त्य पाम शे तो जारे लोकों कहता तू तेने जिवित शाम अटे नथी करी शकतो तेरे ते कहतो हूँ आ साटलो जानो छो मारा गुरू आ करी शके छे हूँ अजी शेखी रहा हो चो पन ते समय तेनी उमर लगबग सित्तेर वर्ष्णी थवा आवी आती तेना दुर्भाग ये एक वार आऊ बन्यू एक सातेक वर्ष्णों छोक्रो त्यानों स्थानिक इस्लामिक प्रपुत्व शरूत है चुकियो हतो एक मुस्लिम राजानों सात वर्ष्णों पुत्र कोई अग्न्यात तावती मृत्यू पाम्यों पक्षी ने जिवित करना रा आ योगी विशे तेमने साम्बली होतो तेवो तेनी पासे गया आने बोल्या चालाने अमारा राजाना पुत्र पर प्रेत्न कर एकवा ते हतिके ते तेना देवतानी हाजरी ना बहार ना स्थडे कदी पन आ प्रेयोग अजिमावतो न हतो तेना एक नाना देव अन्या पवित्र स्थान हतो ते पवित्र स्थाननी बहार कदी पन आओ प्रेत्न करतो नहीं ते फक्त ते स्थान मच प्रेत्न करतो तेमने मन देवतानू कोई महत्व नती है, कारण के तेमना महत अनुसार ते अंदर्शद्धा छे, तेने एक उर्जा सोरुपनू सर्जन करियू छे, अनि तेना थकी ते काम करे छे, तेमने कहीं, आ देवता, आमें तेने महल मा लेई आवशू, योगी बोल्यो, ना, तेने ख अबदू चाली रही होतो, तेरे तेमने योगी ने पन डसड़ेओ, ते बोल्यो, हुँ नती आवववानो, हुँ आ नहीं करू, हुँ आ नती करवानो, जारे तेवो देवताने उठावी ने जाने कोई रमकडू होए, तेरी ते बाहर लई जेरेहाता, ते बोल्यो, हुँ क्यांच तेने रहसी नाख्यों अने आउँ करवा दर्म्यान तेवने देवताने पाड़ी नाख्या अने मूर्ती तूटी गई तो तेनना केटलाग सिश्यों हता जमने ते आनी केड़ावनी आपतो हतो आविद्या तेनी साथे ज मृत्तियु पामी बदुनाज पामी हो पण अत्यनता जवाबदार लोकोई स्पस्ट पण या नोंद करी छेके योगी ये वास्ताव मा आने घणी वकता विद्या आजुआवी हती ते त्राण कल्लाग पेला मृत्तियु पामेला पक्षीन सारा एवा समय सुदी एक कल्ला करता पण वधू समय सुदी जीवतू उड़तू कलरव करतू करी देतो वड़ी तेने वारामवार कईू हतू मारा गुरू आपक्षीने तेना आखा जीवन सुदी जीवतू राखी शके चे अने मारा गुरू मानत साथे पण तेम करी शके च आ प्रकर्ण असंखे लोकु थेया चे दक्षिण भरत में अन्याइक योगी है सामान्य पणे ते लोकू आ एक प्रकर्ण फ्रिंज योगी चे पक्षी योगी आ एक फ्रिंज योगी चे आ मुख्या प्रवानो योगी छे आथी लोको तेना आशिर्वाग लेवा माटे आउता अनि तेनी आसपास लोको नो खसो जमावडो रहेतो ते करनाटक मा रहेतो होतो धक्षिन पस्चिमी करनाटक अथ्वा तो धक्षिन कॉले गलनी नजिक मा क्यांक अने लोको तेने दर्शने आउता एक दिवस कईक आउत हैूँ एक जुवान चोकरों मृत्यू पामता तेना माता पिता तेना मृत्ये ने तेना लेई आवया तो ते वो भारे आकरंद करी रहा होता तेमने दय निये स्थिती जोईने अने कदाच योगीने लागी होत्तू के ते चोकरों मृत्यू पामबो जोईतों ना हतो ते अकसमात स्वरूपनू मृत्यू होतू अथी तेने आएक प्रकार ना दिवामा तेनी आंगडी बोडी सामने पणि चोकस प्रकार नी प्रक्रियों मा मगना रहता दरेक योगीनी बाजू मा एक दीवो प्रज्वलित रहतों तेलनो दीवो तो तेने तेनी आँगडी तेलमा बोडी अने तेने मृत्य चोकरा ना मौमा मुकी अने थोडिवार पछी चोकरो जीवतो थयो अने एकदम साजो थाई गयो जयरे कोई व्यक्ति मृत्यू पामे चे अथवा थो जयरे डॉक्टर तेने मृत जाहर करे चे त्यारेते संपूर्ण पने मृत नथी होते मृत्यों धीमे धीमे थाये चे जो तमें आना थी वाकेप न हो आ महिला क्या जाये चे त्यामने जानूँ जुए धर्मगुरुनी पुत्री कोई मसानियाना पुत्र के पुत्री कोई न थी तमारा माना मोटा भगना लोको जानता जशेके व्यक्ति मृत्यु पामे त्यार पची निशाग कपणे अग्यार दिवस सुदी गणी वकट चौद दिवस सुदी आंगलीना नक वदे चे वाल वदे चे तमें आ जानों छो किकला लोको आवाती वाकेप चे तो कारण के मृत्यु धिमिधि में थतू हवा थी ती तबक्कावार थही रहे उचे हजी संपुरुन न थी माटिना पिंड नी जीवन प्रक्रिया क्रमशा संकेलाए चे तमाम व्यवारू हितू हो माटे जारेते गती हीन थाई जाए फेवसा थंभी जाए रदे थंभी गए होई त्यारेते हो तो मनें मृत्त जाहर करशे पण हजी नहीं तो आनों उप्योग करीने जीवन प्रक्रिया हजी पन चालू छे तमें तैने प्रज्वलित करी शको छो अने सिस्टमने सक्रिया करी शको छो आनों उप्योग करीने तांतरी को ये मृत्त देहुने चलाव्या छे अने ते एउँ असाधरन न थी ते सामान्य छे अने किटली को कत तमें जानों छो तेउ तेना पर कारिय करता होई छे जैरे अंतीम संस्कार चाली रहा होई त्यारे आम थयू हवाना घणा दाखला छे मैं अंगत पणे न थी जोयू पण हूं किटलाक एवा लोकोंने जानों छो जैमने आंगे खोटू बोलवानू कोई कारण न थी अने त्यों खोटू बोलचे पण नहीं आवा लोकोंने सडगता शरीर ने उब्भू थाईने चालता जोयू छे तेमने तेने अगनी दाहा आपयो होई शरीर सडगी रहू होई पण ते उब्भू थाई अने चालता जोयू कारण के तेक शने जारे बहार्ती सडगवानू शरू थाई त्यारे जीवन प्रक्रियात पीचे हट करे छे अने किटलिक संकेंदरी जग्याव होई छे जाते एक शने जीवन बदू सघन रीते थे रहे हो होई छे तेहों तेनों उप्योग करे छे अने सिस्टम ने ए रीते प्रजोलित करे छे के अचानक शरीर उबू थहीने चाले छे पांच थी साथ मिनिट ते ए रीते वर्त्रनुक करे छे जाने ती जीवित होए अने पची पड़ीने मृत्यू पामे छे खलास थे जाए छे तो आ तेना पर आदा रीत छे के जयारे कोई व्यक्ती मृत्यू पामे छे त्यारे भारत मा किटलिक विधियो करवा मा आवे छे चौध दिवस सुधी जुदी जुदी विधी करवा मा आवे छे दुरभाग ये आ विधियो ए महदन छे ते catast विधी पाचल नूँ ग्ण्यान गुमावी दिदू छे ते पाचलनी शक्ती गुम थे गई छे अनने लोको बस Mज विधी करी रहा छे कोई व्यक्ती आज जी वी क्या माटे ते करी रही छे तो कोई व्यक्ती बस करवा खातर करी रहा छे बस एमच देव करी रहा छे, गणा ओछालोको खरा अर्थमा तेनू महत्वा समझे छे जीवन उर्जाओ धिमे धिमे क्षीन थती होवा थी, ते आनी अंदर घणे उंडे होई छे शरीर ना प्रत्य कोश्मा, ते एक साथी नती जती रहती, ते निश्क्रिय थही जाये छे पण, पुरुण पणे तेनों अंथ नती आवयो, ते धिमे धिमे मृत्य उपामे छे तो आपने ते प्रक्रिया जड़पी बनाववा इच्छी है, आपने नती इच्छता कि कोई व्यक्ती धिमे धिमे मृत्य उपामे, धिमे धिमे मरवू कस्ट दायक होई शके छे, खरूने, धिमे धिमे मरवू पीडा दायक होई छे कि नहीं, तो ते पीडा दायक होई शके आपने ते व्यक्ति जड़पती जाए तेमी इच्छी है जिये ते मृत्यू पामें त्यारे सव प्रतम पग ना आंगली अंगुठा बांध्वा मा आवे छे तम्य हजी आम करो चोगे नहीं अंगुठा साथे बांध्वा कराण के जो तम्य तेने साथे बांच्छो नहीं त सरीर ना निचे ना छेड़े थी, तो जीवन ने ग्रण करवानूं शरू करछे तो जीववा इच्छे छे कारण के शरीर ना तमाम कश्वत मृत्यव नती पाम्या het हजी पण जीववा हाटे प्रयात्न करी रहाँовые ते उर्जा खेंचवानों प्रयत्न करे छे, त्यारे चोककस बढ़ो शरीर मा प्रविश कर छे, तो तमे तमारा प्रियजन साथे ते थाए तेम नथी इच था, आथी मृत्यू पामताक शनेज तमे पगना अंगली अंगुठा बांदो छो, हवे बाहे मदत ओकर ते जड़प ते वी थो तो पण, जो कोई व्यक्ति तमने स्नान करावे, अनि तेवो तमारा चेहरा पर पाणी नाखे, जाने तमे पाणी मा गरकाव थेई गया हो, जयारे तमे नाना बाड़क हता, जयारे तमारी माता, तमने नवडावती हती, आपने त्या कदी शावर लेवानी के ते अमेशा तमारा माते आम पकड़ी रागती, अनि तमने पाणी मा गरकाव थेई गया होए, तेवी लागणी ना आवे, पण, जयारे विजी कोई व्यक्ति तमने नवडावे, त्यारे ते बस पाणी ढोई दे, खाके न, तो तमे जो चहरा पर पाणी रिडशो, तो आम पाणी मा गरकाव थेई जशे, जो कोई नानी प्ररुत्ति थेई रही हशे, तो ते पन समाप्त थेई जशे, तो प्रभावशाली रिते जिवू, अने प्रभावशाली रिते मृत्ति पाम्बू, घणू जरूरी छे, मृत्ति यू एक कोई एवो अजाने व विशह नती, क समपन्न थशे, तेने घणा लामबा समय पछी थवादो, पण अत्यारेते परिपक्व थेई रही हुछे, खरूने, तो जो तमे जीवनने बराबर समझो छो, एकदम बराबर रिते, तो तमे शरी नो ए रिते त्याक करो, जिती तमे समप्रून पणे त्याक करो, तमे तमे तमारा देहने अग्निदाह नहीं आपिए, कराण के तमारी पाचर लाकडानों व्य करवा नथी इचता, तमे समप्रून पणे विदायली दीछे, पची कोई उतावल नथी, अमे एक के बे दिवस माटे तमने राखी शकीये छीए, औने पची तमने दफन करीशो, तो पण पची ब्रस्टाचार व्यापी गयो, तो जे अद्भूत विग्णान हतू, ते वानिज्ये बनियो, अने वानिज्ये ब्रस्टाचार बनियो, तो आजे जो तमारा घरमा कोईनू मृत्यू थाए छे, त्यारे तमे एवा लोकों पासे जाओ छो, जे कशुक करवाना दा लावा करता होई छे, ते वो कहे छे, तमारा दादा जी ने दूद पियो छे, एक गाय आपो, एक लिटर दूद नहीं, एक गाय, तमारा दादा जी वर्सात पड़ी रहो छे, तमारा दादा जी ने छत्री जोईये छे, एक छत्री आपो, तमारा दादा कांटाडा मार्क प त्यो त्यमनू शरीर अहीं छोडीने गया छे एक वखत त्यमने अहीं देहनों त्याक करी दिदो पछी छत्री कपड़ा जूता बराबर नथी हाथ पंड दुरभाग्ये आउज थही रहूँ छे तो अत्यारे अमें लोकों ने आ प्रकारनी सेवाओ करवानी तालीमापवानी प्रक्रियामाँ छीए पंड तमारे कदीपन तेने तमारों व्यावसाई नहीं बनावानों बस एक सेवा तरीके जो तमें ते करवा इचता हो तो ते योग्ये रिते करवानी अमें तमने तालीमापी शक्किये छी अन्य जीवन मा आ घणी महत्वनी बाबत छे आ घणू महत वह पूर्ण पासू छे जैरे कोई व्यक्ति ये तेनों देह गुमावी दिदो छे ते तदन नी सहाये छे तेने मदद नहीं जरू छे अनि तेने मदद करी शकाये तेम छे पन दूशी थैला ब्रस्टा हातों वड़े नहीं कोई एवी व्यक्ति द्वारा जे कालजी ले अमें इशा सुडुकुडु धराविया छी ये तमें आ जानो छो शो तमने खबर न थी ओ हवे तमने एटली तो जान हवी जो ये के क्या मरवो अने जो तमारामा थी अमुक लोको आ माटे नी तालीम मेडवे तो तमें ते सेवा आपी शको छो अने ते घणी अगत्यनी आजनी दुन्यामा लोको तेनू मुल्य समश्ता नती तेवो तेनू मुल्य समश्ता ज नती पणे करवू अत्यन तरिते मुल्य वान छे